एक ऐसे व्यक्तित्व जिनके परिवार में किसी को राजनीती का रह तक नहीं आता था बचपन गरीबी और अभाव में भी था लेकिन जुनून था, समझ थी, पढ़ने का ज़स्बा था और मन में भारत मा के लिए था सच्चा प्रेम जीवन ने उनके सामने जो भी परिस्थी थी रखी वे उसमें से खुद को ढालते चले गए नाम है नरेंद्र दामूर्दर्दास मोधी बचपन में रेल के डिंबों में चाय बेचनी हो या फिर हिमालय की कंदराओं में तपस्या या फिर बड़े होकर राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग के प्रचारक से लेकर राजनीती में भारतिय जनता पार्टी में विभिन पदों की जिन्मेदागी मोधी जी का एक ही लक्ष था सेवा और जब पार्टी में मोधी जी को गुजरात की बागदोर सौपी तो वो जुट कै अपने लक्ष सेवा की पूरती में एक निश्ट भाव से सेवा का ही पनिणाम था कि एक के बाद एक चुनाव में भारतिय जनतापआटी जीतती रही। गुजरात प्रगती के पत पर आगे बढ़ता रहा। दोस्तों माना कि अंधेरा गना है। माना रात अंधेरी हैं अंधेरा गना है। लेकिन यारों, दिया जलाना कहां मना है? प्राप्ति कैसे होती है? देश की असंख्य जरूरतों की पूर्ती कैसे होती है? देश ही नहीं, पूरी दुन्यों में देखा. भारत मा के सच्चे सपू, प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी की कार्य शैली की धमक. यही बज़य थी कि 2019 के लोकसभाचनाओं में पहले से भी ज्यादा समर्थन के साथ जनतान एक देश की कमान श्री नरेंद्र मोदी के हाथ में सौपी है. और अब मोदी जी का लक्ष है देश की आकांग्षाओं की पूर्ती का. Reform, Perform, Transform. और Permanent व्यवस्ताओं के साथ देश चल पड़ा है, चलता रहेगा, मकसत को भी पूरा करेगा, मन्जील को भी प्राप्त करेगा. जिसके दिल में बस जन्ता की सेवा और उसका ही हित सर्वोपरी हो. एक भारत, श्रेश्ट भारत के संकल्प की पूर्ती की चिन्ता हो, ऐसे सक्चे सेवक का इतिहास रचना निश्चित है. मा भारती के सक्चे सपूर्ज और करोडों युवाओं के प्रेवना स्त्रोंज, प्रधानमंतरी श्रीन नरेंद्र मूडी को भाजपा परिवार की तरफ से जन्म दिवसकी कोटी-कोटी शुकावनाई.